तुला राशि वाले कैसे होते हैं, इनके जीवन के बहुत सारे राज, वो मुश्किलें जो आपको आगे बढ़ने नहीं देती, कब होगा भाग्योदय, क्यों मिलता है धोखा, तमाम बातें जारी है। वीडियो के अंत तक बने रहें और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और अगर वीडियो पसंद आए तब लाइक कीजिएगा, पसंद ना आए तो लाइक ना करें। एक ज़रूरी सूचना, फिर हम आगे बढ़ेंगे। हमने अपना नया वेबसाइट लॉन्च किया है। वेबसाइट पूरी तरह से ज्योतिष पर आधारित है। पूजा पाठ, धर्म कार्य, ग्रह पीड़ा, वास्तु, राशिफल, अंक ज्योतिष, तमाम चीज़ों को जानने के लिए आप वेबसाइट पर एक बार ज़रूर आइए। वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और आप चाहें तो गूगल पर भी हमारे वेबसाइट ग्रैंड धर्मा सन्मार्ग डॉट कॉम आप सर्च कर सकते हैं। और ये वेबसाइट पूरी तरह से अब आपकी भाषा में उपलब्ध है। आप वेबसाइट पर आएँ, क्लिक बॉक्स के ऊपर में आप क्लिक करें, अपनी मनपसंद भाषा, किसी भी भारतीय भाषा में वेबसाइट को आप जान सकते हैं, पढ़ सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं। तो हम बात कर रहे हैं तुला वालों की। तो चलिए शुरुआत से शुरू करते हैं। तुला राशि ज्योतिष की सातवीं राशि है, यानी भचक्र की सातवीं राशि। वायु तत्व की राशि है। वायु का मतलब होता है तेज गति से चलने वाला और तुला राशि के स्वामी शुक्र होते हैं। वैसे तो बुध का भी थोड़ा प्रभाव इनके ऊपर होता है। तुला वाले चित्रा, स्वाति और विशाखा नक्षत्र में पैदा होते हैं, यानी इन नक्षत्रों में जिनका जन्म हुआ है वो तुला राशि के अंतर्गत आते हैं। तुला वाले लोग जो होते हैं ना, बहुत ही ज़्यादा शौकीन मिजाज के होते हैं। एकदम से अपडेट रहना, अच्छे वस्त्र पहनना, सलीके से रहना, ये चीज़ें इनके जीवन में होती ही होती है, क्योंकि ये खुद भी अपडेट रहते हैं और चाहते हैं कि इनके जान पहचान वाले, इनके करीबी भी हमेशा खुश रहें, मस्त रहें, सुखी रहें और अपडेट रहें। तो खुद भी अच्छे से रहते हैं और अन्य लोगों को भी अच्छे से रखना पसंद करते हैं। दुनिया की जितनी भी कीमती चीज़ें हैं, कीमती वस्तु है, जो भी खूबसूरत चीज़ें हैं, उन चीज़ों को प्राप्त करने की विशेष चाहत इनके अंदर होती है। वैसे तो ये एक समय में एक चीज़ पर फोकस नहीं कर पाते, क्योंकि थोड़े चंचल भी होते हैं। सफलता प्राप्त करने के लिए दिवा स्वप्न कभी-कभी देखते हैं और दिवा स्वप्न में ही सफलता प्राप्त कर लेते हैं, पर हकीकत की दुनिया में फिर वही हाल हो जाता है। तो आप जो सपने देखते हैं तो सपनों को हकीकत करने के लिए आपको आगे बढ़ना होगा। सिर्फ सपने देखने से नहीं होगा, क्योंकि मेहनत भी उतना ही करना है आपको। अब जैसे अगर आप तुला राशि के हैं और आपका जन्म स्वाति नक्षत्र में हुआ है, तो यहाँ भी जो वायु तत्व की राशि है और स्वाति नक्षत्र का स्वामी राहु है। तो अगर आप तुला राशि के हैं, स्वाति नक्षत्र के हैं, तो आप में एकाग्रता बहुत होगी और आप सफलता भी खूब पाएंगे। वैसे तो माना जाता है स्वाति नक्षत्र जो राहु का नक्षत्र है, इस नक्षत्र में जन्म लेने वाले तुला वाले बड़े भाग्यवान होते हैं।
और विशाखा नक्षत्र जो देवराज इंद्र का नक्षत्र है और अग्नि का नक्षत्र है विशाखा नक्षत्र, और इसके स्वामी गुरु हैं, देवगुरु बृहस्पति। तो जो तुला वाले विशाखा नक्षत्र में पैदा हुए हैं वो दुविधा के शिकार जीवन में ज़्यादा होते हैं। ये अक्सर इस चीज़ में फंस जाते हैं कि क्या करें, क्या ना करें, कैसे करें और बाहर कैसे निकलें, यानी विरोधाभास प्रवृत्ति के होते हैं। तो तुला वाले सजने संवरने के शौकीन, कला, संगीत, चित्रकारी, बागवानी के शौकीन होते हैं। हालांकि इनकी मुस्कुराहट बहुत खूबसूरत होती है। एक बार किसी से बातें कर लें तो वो हमेशा के लिए इनका मित्र बन जाता है। इनके ढेर सारे फॉलोअर होते हैं। दोस्तों की संख्या अन्य राशियों की तुलना में सबसे ज़्यादा होती है। खूबी ये होती है कि ये विवाद में पड़ते ही नहीं। इन्हें झगड़े, लड़ाई, विवाद से दूर रहना पसंद है और अगर कहीं कोई विवाद है तो उसको निपटारा भी ये बहुत खूबसूरत तरीके से करते हैं और ख़ुद भी टकराव, संघर्ष, झगड़े, लड़ाई से बचे ही रहते हैं। निष्पक्ष रूप से, जैसा कि साइन है तुला राशि यानी कि तराजू, कूटनीति का सहारा लेते हैं, निष्पक्ष तर्क करने के लिए जाने जाते हैं और समझौते का रास्ता अगर अपनाना पड़े तो ये इससे भी गुरेज नहीं करते। हालांकि ये किसी भी चीज़ को लेकर तुरंत निर्णय नहीं लेते, बल्कि दोनों चीज़ों को, स्थितियों को जानेंगे फिर निर्णय लेंगे। तो तुला वाले कभी-कभी हर एक बात के लिए अपने पार्टनर पर निर्भर होते हैं, चाहे वो इनका जीवन साथी हो, इनका लव हो या इनका दोस्त हो। अकेलापन इनके लिए मृत्यु के समान है। ये अकेले रह ही नहीं सकते, घबराते हैं। कई बार तो एक्स्ट्रा मेडिकल अफेयर जैसी चीज़ों में पड़ जाते हैं और ये सिर्फ भटकाव देती है आपको, इनसे सिर्फ लॉस होता है। तो ऐसी चीज़ों से बचें। लेकिन जो तुला राशि के लड़के होते हैं वो कुछ ज़्यादा ही ईमानदार होते हैं और सौंदर्य जो उसके शौकीन होते हैं, अपने आप को सजने संवारने में, अपने ऊपर खर्च करने में ये पीछे नहीं हटते। हालांकि दूसरी तरफ किसी भी परिस्थिति का सामना अपने बलबूते करते हैं, ये व्यवहारिक होते हैं। और जो तुला राशि की महिलाएं होती हैं, स्वभाव की खुशमिजाज और इनकी हंसी बहुत ही खनखनाहट से भरी होती है, तेज बुद्धि की होती हैं, बहुत अपडेट रहती हैं, इनके घर तक बहुत सलीके से रहते हैं। साज सज्जा, सुंदर व्यवस्था, ये इनके जो भी इनके करीब हैं उन्हें दिखेगा इनके अंदर, क्योंकि घर हो, ऑफिस हो, व्यवसाय स्थल हो या इनका खुद का अपना पर्सनैलिटी, हर जगह अपडेट। तो चलिए अब कुछ राज की बात जानते हैं। तुला राशि दर्शनीय व्यक्तित्व के स्वामी होते हैं तुला राशि वाले।
संतुलित होने का इशारा करता है इनका प्रतीक चिन्ह। विपरीत से विपरीत परिस्थिति में भी अपने क्रोध पर, वाणी पर कंट्रोल रखने की अद्भुत क्षमता होती है इनमें। न्यायप्रिय होते हैं, मृदुभाषी होते हैं। हर विवाद को बातचीत से सुलझाने की कला इनमें होती है। समाज में प्रिय होते हैं, हर कोई इनको सम्मान देता है, इनको चाहता है, लेकिन अकेला रहना बिल्कुल पसंद नहीं। रणनीति बहुत अच्छी बनाते हैं, कूटनीति में माहिर होते हैं, थोड़े आलसी हो जाते हैं कभी-कभी। वैसे तो बहुत जल्दी लोगों से घुल मिल जाना, हर किसी को अपना बना लेना, अपनी मधुर वाणी, अपने व्यवहार से लोगों को आकर्षित करना, ये खूबी इनमें होती है। इनके अंदर राजनीति के क्षेत्र में भी कामयाब होने की अद्भुत शक्ति होती है। लेकिन दूसरी तरह अगर लव लाइफ की बात करें तो अपने साथी को बहुत इज्जत देते हैं, बदले में भी चाहते हैं इनको भी रिस्पेक्ट मिले, इज्जत मिले। हालांकि थोड़ा सा इनको अपने दोस्तों से जुदा होना खलता है, पर हर रिश्ते को ये सोच समझ कर नफ़े नुकसान का आकलन करने के बाद ही आगे बढ़ाते हैं। बात करते हैं तुला राशि की महिलाओं के बारे में। जो तुला राशि की महिलाएं होती हैं, आकर्षक व्यक्तित्व की स्वामिनी होती हैं और झगड़े लड़ाई से हमेशा ही दूर रहती हैं। किसी भी तरह का गलतफहमी इन्हें बहुत असहज कर देती है, इसलिए ऐसी चीज़ों से दूर रहती हैं। दूसरी बात, बहुत जिम्मेदार होती हैं, मेहनती होती हैं, अकेले ही चीज़ों को संभालने की हिम्मत रखती हैं, काबिलियत रखती हैं। तो तुला राशि का लकी नंबर होता है छः, पंद्रह, चौबीस, तैंतीस, बयालीस, इक्यावन और साठ। तुला राशि का लकी रंग होता है हरा, नीला। लकी दिन होता है शुक्रवार। अनुकूल राशियां होती है कुंभ राशि, वृश्चिक राशि, मीन राशि, सिंह राशि। कर्क और मकर राशि से ज़्यादा नहीं बनती। तुला राशि की महिलाएं औसत कदकाठी की होती हैं। चेहरा अंडाकार और मुस्कुराती हुई आंखें होती हैं। गालों पर डिंपल भी होते हैं इनके। गर्दन लंबी होती है। इनके बाल घने और सिल्की होते हैं। हालांकि अगर इनके व्यक्तित्व की बात की जाए तो बहुत समझदार होती हैं। रिश्तों में शांति, प्रेम बनाए रखने का प्रयास करती हैं, बुद्धिमान होती हैं, आकर्षक होती हैं, मिलनसार होती हैं और एक अच्छी श्रोता भी होती हैं। वैसे अपने व्यवहार से हर किसी का दिल जीत लेती हैं। इनको लग्जरी लाइफ जीना पसंद होता है। जो तुला राशि की महिलाएं हैं, प्रेम के मामलों में हालाँकि इनके जीवन में प्यार रहना बहुत आवश्यक है, क्योंकि अकेला रहना इन्हें पसंद नहीं। दोस्ती के मामलों में हर किसी से दोस्ती करना, हर किसी को खुश रखना, थोड़ी बातूनी होती हैं, गॉसिप करने में बहुत मज़ा आता है, इन्हें पार्टी एंजॉय करने में बहुत ही ज़्यादा खुशी मिलती है। लेकिन करियर की बात करें तो ज़्यादातर मनोरंजक, सहयोगी, टीम लीडर या कस्टमर केयर जैसी क्षेत्र में सफल होती हैं। साहित्यिक, वकालत, चिकित्सा, प्रबंधन, संगीत, नृत्य, चित्रकारी जैसे फ़ील्ड में भी अच्छा खासा नाम कमा लेती हैं। धन की बात करें तो मेहनत की कमाई भी ये अपने शौक के लिए खर्च कर देती हैं और दो बार सोचती भी नहीं, यानी शौकीन होती हैं, खर्च भी करती हैं। इनके अपना पैसा ये हमेशा ही कुछ ऐसी चीज़ों पर खर्च करती हैं जो इनको लाइफ को और कंफर्टेबल बनाने में मदद करें। वैसे तो ज़्यादा आकर्षित होती हैं अन्य महिलाओं की तुलना में, शांत रहना पसंद करती हैं, तर्क संगत होती हैं और जो तुला राशि के पुरुष होते हैं वो कद काठी इनके भी औसत होते हैं। चेहरा अंडाकार होता है, इनके भी गालों पे डिम्पल होता है। इनके पुरुष के होंठ ज़्यादा खूबसूरत होते हैं, बाल रेशमी और चमकदार होते हैं, आँखें मुस्कुराती भी होती हैं। इनका व्यक्तित्व ऐसा होता है कि कोई ना कोई हमेशा इनके पास रहता है और ये बड़े दिल वाले होते हैं। कभी ही शायद ही कभी ये क्रोध करते हैं, ज़्यादातर ये शांत रहते हैं, संतुलित रहते हैं, निष्पक्ष रहते हैं। और साथ ही अगर हम प्रेम की बात करें तो हमेशा अपने प्रेम को प्रसन्न रखना चाहते हैं, उनको कंफर्ट जोन में रखना चाहते हैं। हालाँकि आसानी से ये प्रेम में पड़ जाते हैं और कभी-कभी ऐसा भी कहता है ज्योतिष कि रोज़-रोज़ प्रेम में पड़ते हैं, इनसे बचिए। लेकिन दोस्ती की बात करें तो जिनके भी दोस्त होते हैं उनके लिए हमेशा हाजिर रहते हैं, हर कदम पर साथ निभाते हैं और कभी-कभी अपनी दोस्ती को तोड़ते नहीं, बल्कि कैसा भी परिस्थिति में उनका दोस्त हो उनको उन हेल्प ज़रूर करते हैं। तो जो पुरुष होते हैं तुला राशि के बहुत ईमानदार होते हैं, टीम वर्क करते हैं, अपने साथियों को खुश रखते हैं और धन के मामलों में नए-नए स्रोत से धन कमाने में लगे रहते हैं, क्योंकि अच्छी वस्तु की लालसा होती है, इसलिए ये पैसा भी खूब कमाते हैं। हमेशा ही सकारात्मक सोच वाले होते हैं। तो तुला राशि वाले जो व्यक्ति व्यवसायी होते हैं वो व्यवहार से संपन्न होते हैं, बहुत जल्दी ग्राहकों को संतुष्ट करते हैं और इसी कारण सही समय पर ये ग्राहक भी इनसे जुड़ जाते हैं। हालांकि स्वभाव में नरमी होती है, इनका एक अलग स्थान होता है, किसी भी परिस्थिति में विचलित नहीं होते और इनके पास पैसे की कमी हो तो मदद के लिए इनके मित्र हमेशा इनके साथ भी तैयार होते हैं, इसलिए इन्हें दिक्कत नहीं होती। तो फिलहाल हम आपसे विदा लेते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और आपके कमेंट्स का भी हमें इंतज़ार रहेगा। हर हर महादेव कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। धन्यवाद।